सो हेलो यारो, तो गाइस आज की वीडियो में हम सब बात करने वाले हैं टू थ्योरीज के बारे में। बेसिकली यार ये सारी की सारी कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज होंगी और हाँ तुम सब कह सकते हो कि ये सब थोड़ी डार्क थ्योरीज हैं, बट यार तुमको मज़ा आने वाला है इन दोनों के दोनों थ्योरीज में। देखो यार इस वीडियो में थोड़ी अलग थ्योरी तुम सबको पता चलेगी, हो सकता है कि वो थ्योरी तुमने पहले सुनी ना हो। देखो गाइस जो हम सबकी सेकेंड थ्योरी है वो हम सबके ऐश के डैड के ऊपर होने वाली है। गाइस फर्स्टली हम सब बात करेंगे मिमिक्यू के बारे में। यार मिमिक्यू हमेशा से ही एक मिस्टीरियस पोकेमॉन रहा है और इसकी बैक स्टोरी भी काफ़ी डार्क है, तो इन्हीं सब चीज़ों पे हम सब बात करेंगे और हाँ पता लगाएंगे कि मिमिक्यू एग्जैक्टली है क्या। गाइस वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर नए हो इस चैनल पे एंड ये वीडियो तुमको पसंद आ रही है तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लो और हाँ यार ये वीडियो अपने सारे पोकेमॉन फैंस के साथ शेयर भी कर देना और एट लास्ट अगर ये वीडियो तुम्हें पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर देना। बाकी now without wasting any more time let's begin.
O R W é o bicho, é o bicho, é o bicho.
यार ये तो हम सब जानते हैं कि हम सबकी मिमिक्यू पिकाचू जैसा दिखता है, या फिर तुम कह सकते हो कि पिकाचू जैसा दिखने का कोशिश करता है वो। यार मिमिक्यू हम सबसे इंट्रोड्यूस हुआ था Pokemon Sun and Moon anime में। यार मिमिक्यू को एक अलोन पोकेमॉन माना जाता है जो कि पिकाचू की एक्टिंग करता है एंड पिकाचू के जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो इनहेरिट करता है जस्ट टू मेक फ्रेंड्स। और गाइज ये काफ़ी डिप्रेसिंग पोकेमॉन है, ये हमेशा अकेला रहना चाहता है। और हाँ बहुत लोग ये भी बोलते हैं कि पोकेमॉन वर्ल्ड में मिमिक्यू का सबसे बड़ा दुश्मन पिकाचू ही होता है और सारे मिमिक्यू ये चाहते हैं कि वो सारे पिकाचूज को मार दे। कितना डार्क है ना यार। देखो मिमिक्यू को पोकेमॉन एनिमे में इंट्रोड्यूस करने का सिंपल सा कारण यही था कि पोकेमॉन क्रिएटर्स चाहते थे कि पोकेमॉन में थोड़ा तो थ्रिल आए, जो कि हाँ पोकेमॉन फैंस देख सकते थे कि काफ़ी सीजन से नहीं आ रहा था टिल सन एंड मून। जैसे ही मिमिक्यू पोकेमॉन की पोकेमॉन एनिमे में एंट्री हुई, पोकेमॉन फैंस के अराउंड वो काफ़ी फेमस हो गया था और हाँ काफ़ी सारी थ्योरीज भी बनना चालू हो गई थी। तो उन्हीं थ्योरीज में से हम सब one of the famous theories देखने वाले हैं आज। देखो यार दो सबसे बड़ा क्वेश्चन पोकेमॉन फैंस के मन में यही है कि who is beside Mimikyu और मिमिक्यू हमेशा पिकाचू का कॉस्ट्यूम क्यों पहने रहता है। यार देखो मिमिक्यू के लुक से एक चीज़ तो कंफर्म होती है कि मिमिक्यू पिकाचू की तरह दिखने की कोशिश करता रहता है हमेशा। यार एक थ्योरी है जिसके हिसाब से जो मिमिक्यू है वो पीचू ही है, बट डेड पीचू, ना कि अलाइव। देखो इसको सिंपल थोड़ा कर देते हैं। मेरा मतलब कि ये जो थ्योरी है वो ये कहती है कि जब पीचूस मर जाते हैं तब वो मिमिक्यू बन जाते हैं और हमेशा पिकाचू में इवॉल्व होने की चाह में रहते हैं, you can say कि डिजायर में रहते हैं, क्योंकि वो मरने से पहले पिकाचू में तो इवॉल्व हो नहीं पाए, इसलिए मरने के बाद उनके स्पिरिट का सबसे बड़ा डिजायर यही होता है। और गाइस मिमिक्यू के मूव्स इस थ्योरी को प्रूव करते हैं, क्योंकि तुम देख सकते हो कि हम सबका जो मिमिक्यू है वो थंडर बोल्ट कर सकता है और काफ़ी सारे मल्टीपल मूव्स हैं जो कि पीचू भी कर सकता है एंड मिमिक्यू भी कर सकता है। सो हाँ गाइस मुझे पर्सनली भी ये लगता है कि यही थ्योरी बेस्ट है एंड काफ़ी ज़्यादा अप्रोप्रिएट है। और मिमिक्यू पोकेमॉन की one of the famous theories में से ये एक है। सेकंड कॉन्स्पिरेसी थ्योरी, यार देखो जैसे कि मैंने तुम्हें स्टार्टिंग में बताया कि सेकंड कॉन्स्पिरेसी थ्योरी में हम सब बात करेंगे ऐश के डैड के बारे में। यार पोकेमॉन एनिमे में हम सबको सुनने को मिला है कि ऐश के फादर एक ग्रेट ट्रेनर थे जो कि अपने पोकेमॉन सफ़र में निकल पड़े ऐश के तरीके। काफ़ी थ्योरीज ये कहती है कि जब हम सबका ऐश पोकेमॉन मास्टर बन जाएगा या फिर पोकेमॉन के लास्ट में वो अपने फादर से मिलेगा। But guys beside those theories, यार ये थ्योरी ये कहती है कि पिकाचू ही ऐश का फादर है। I know ये थोड़ी वियर्ड सी थ्योरी है, बट यार गाइस बेसिकली इस थ्योरी के हिसाब से हम सबके ऐश के डैड एक एक्सपेरिमेंट में एक पोकेमॉन बन गए थे, जो पोकेमॉन था पिकाचू, और वो जो एक्सपेरिमेंट था वो इरिवर्सिबल था, यानी कि ऐश के डैड जो थे जब वो पिकाचू बन गए तो वो वापस से इंसान नहीं बन सकते थे। और फिर जो पिकाचू था यानी कि ऐश के डैड आ, मतलब पिकाचू ही आ,
भाई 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 क्या हुआ?
जो भी होगा इस अभी हम सब इसको ऐश के डैड एज अ पिकाचू बुलाएंगे। तो ऐश के dad as a Pikachu professor Oak के पास आ गए और ओक जानते थे कि ऐश इसका बेटा है। सो हाँ, ये थ्योरी यही कहती है, इसीलिए प्रोफेसर ओक ने ऐश को पिकाचू दे दिया। यार ये ऐश के फादर की one of the famous theory है, बट यार अगर तुम देखने जाओगे इस थ्योरी को अच्छे से तो इसमें काफ़ी लूप होल्स हैं। यार देखो पहला लूप होल कुछ यूँ है कि मान लो पोकेमोन मास्टर बन चुका है हम सबका ऐश और वो बैठा हुआ है, उसके बगल में पिकाचू है और इवेंचुअली पिकाचू बोलने लगता है कि मैं ही हूँ तुम्हारा फादर, तो फिर क्या होगा तुम ही सोचो। तुम ऐश का छोड़ दो, तुम हम सबका सोचो कि हम सबका रिएक्शन क्या होगा, पोकेमोन व्यूवर्स का रिएक्शन क्या होगा कि पिकाचू के साथ इतने जो सालों तक हम सबका ऐश ट्रेवल कर रहा था वही पिकाचू ऐश का डैड था। यार इसके बिसाइड कुछ ऐसी चीज़ें भी हैं जो इस थ्योरी को लिटरली प्रूव करती हैं, और वो चीज़ें ये हैं कि थ्रू आउट पोकेमोन सीरीज़ तुमने ये चीज़ देखी होगी कि पिकाचू कितनी केयर करता है हम सबकी ऐश की, और अगर उसी चीज़ को तुम देखो कि पिकाचू एज अ डैड ये सब कर रहा है, और बिसाइड this हम सबके ऐश की भी कितनी तगड़ी बॉन्ड है पिकाचू के साथ। गाइस ऐश के डैड के बारे में second one of the famous theory ये है कि मिस्टर माइम ऐश का डैड है, पर इस थ्योरी के बारे में मैंने कवर किया है अपने पुराने वीडियोस में, सो इसके बारे में हम सब बात नहीं करेंगे। Third one of the famous theory जो हम सबके ऐश के डैड के बारे में है वो ये है कि जियोवानी ऐश का डैड है। ये थ्योरी भी मुझे इतनी अप्रोप्रिएट लगती नहीं है। कमेंट सेक्शन में बताना मत भूलना कि तुम्हें ये थ्योरी कैसी लगती है। बाकी बिसाइड this Pikachu's theory मुझे एक थ्योरी है जो कि अप्रोप्रिएट लगती है कि सिल्वर हो सकता है ऐश का डैड। मुझे लगता है कि ऐश का डैड सिल्वर हो सकता है, बट इसके चांसेस बहुत ही ज़्यादा कम है, लाइक हाँ वन टू टू परसेंट, क्योंकि ऐश एंड सिल्वर का जो लुक पोकेमोन एनिमे वालों ने बनाया है वो काफ़ी सिमिलर बनाया है, और ऐश एंड पिकाचू के बॉन्ड के तरीके सिल्वर एंड चिकोरिटा का भी जो बॉन्ड है वो काफ़ी ताकतवर है। सो गाइस तुम कह सकते हो कि ऐश के डैड की यही दोनों थ्योरीज, पहली पिकाचू वाली और दूसरी सिल्वर वाली, काफ़ी अप्रोप्रिएट है। बट हाँ गाइस कमेंट सेक्शन में तुम बताना कि तुम्हें क्या लगता है। सो गाइस आज की वीडियो वहीं पे करते हैं खत्म। बताना मत भूलना कि आज की वीडियो तुमको कैसी लगी। I hope कि तुम सबको इस वीडियो में काफ़ी मजा आया होगा। लाइक कर देना अगर अभी तक तुमको वीडियो पसंद आ रही है, और thanks यार अगर तुमने यहाँ तक वीडियो देख ली तो। नए हो इस चैनल पे तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि काफ़ी लोग जो वीडियोस को देखते हैं वो सब्सक्राइब करके नहीं जाते हैं। सो हाँ प्लीज़। बाकी मिलता हूँ मैं जल्दी एक ऑसम वीडियो के साथ। Till then bye.